नमस्कार साथियों सभी राजकिय कारिम्गों के लिए RGHS अर्ताथ राइस्थान गोर्मेंट हेल्थ स्किम राइस्थान सरकार की ओर से प्रारम की गई है और आपको इस योजना के लाप की जानकारी मेरा म्यास मेरा अपने वीडियो के माध्यम से लगातार देता आ रहा हूँ परन्तो अब RGHS पोटल पर मोडूल में कुछ परिवर्तन RGHS टीम की ओर से किये गए हैं तो आज के वीडियो में मैं सभी मोडूल पर आपको सभी मोडूल पर क्विक रेक अप लेकर बताऊँगा कि आपको कौन सी इंफॉर्मिशन अब कहां पर मिलने वाली है तो साथ में वीडियो आपके लिए बहुत ही इंफॉर्मेटिव होगी आप वीडियो को बिना इसकिप किये अंतरता का वश्च देखिए और साथ में यदिया आप चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करके गंटी वाले बेल आइच उनको दबागर आल पर प्रेस करें कुछ लिए साथ यो लिद्ध है क्विक्रे का तो वो अपनी SSO ID को गवर्मेंट SSO ID में मर्ज करेंगे उसी के उपरांत आपको RGHS पर रेस्टर्शन करना है तो उसके लिए आपको रिक्ष है आपके SSO ID को मर्ज करना है इससे जुड़ा वीडियो में चैनल पर पहले ही उपलब्द करवा चुका हो तो आप वीडियो का लिंक आप चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ने उस वीडियो का लिंक उपलब्द करवाया है आप उस वीडियो की साहता लेकर बड़े आसानी से अपनी नॉर्मल SSO ID को गवर्मेंट SSO ID में मर्ज कर सकते हैं और उसके बाद जब आप लोगिन हो इसा डूंढ़ना है और यह डूंढ़ने है कि ऊहर। आपको इसपर क्लिक कर ले ना आपको और यह पुराने कारमिक है तो आप परकारिक होगा तो यह आपको यहींपे डिस्प्ले में होजाएगी लबे करेंगे। आपके सामने इस तरह से दो मोडूल स्टार्टिंग में खुल कर आएंगे, मैं दोना पर आपको कारे करके बता देता हूं, सबसे पहला मोडूल मिलेगा आपको beneficially module तो beneficially module पर आपको beneficially module रही है क्या information मिलेगी उसके लिए आपको यहाँ पर क्लिक कर लेना जैसे आप यहाँ क्लिक करोगे इस तरह की information आप आपको सामने display हो जाएगी तो आपको यहाँ पहली information जो मिलेगी वो edit, serving, employee, detail and addition and deletion of memory यदि आप अपनी serving employee detail को edit करना चाता है या किसी memory को delete करना चाते है तो वो चीज़ आप यहाँ से कर पाएंगे इससे जुड़ा वीडियो भी में channel पर आपकी साहत अर्थ पहले ही available करवा चुका हूँ यदि आपको उसके आउशकता है तो उसका link भी में description box में available करवा दूँगा तो सबसे पहला option आपको यहाँ मिलने वाला है यहाँ पर उसके बाद सबसे important चीज़ जो है दूसर number पर आपको मिलेगी आपको download RGHS card का option यहाँ पर मिलेगा यदि आप card को download करना चाते हैं तो आप यहाँ पर click कीज़ेगा जैसे आप यहाँ click करेंगे आपका RGHS card आपको सामने खुल कर आ जाएगा और आपको नीचे ही नीचे की और print का option मिलेगा और download का option भी मिलेगा तो वहाँ से आप अपना RGHS card डाउनलोड करके देख सकते हैं उसके बाद यहाँ तीसरा जो option आपको मिलेगा card limit tracker का मिलेगा तो आपने अभी तक कितनी राशी का उपयोग कर लिया है उसकी information आपको यहाँ से मिलेगी तो मैं यह card limit tracker आपको बता भी देता हूँ कि इस पर आपको कैसे जानकारी लेनी है तो जैसे आप card limit tracker option पर click करेंगे इस तरह की information आपको सामने आएगी तो यह आप OPD में जानकारी चाहते हैं कि आपने कितना रुपय का उपभोग किया है तो उसके लिए आप OPD की जानकारी यहां से जानना चाहेंगे तो यहां search का option आपको मिलेगा इस search का option पर आप click कर लिजेगा इस तरह से आपकी information कुल कर आ जाएगी अभी तक आपने कितने राशी का जो है यूज कर लिया है वो राशी आपको यहां दिखाए देगी अब उसी तरह जैसे आप IPD में चाहते हैं कि IPD में यह आपने राशी का उपभोग किया है RJHS का RJHS की तो आप यहां IPD पर click करके आपको यहां पर option मिल जाएगा सर्च का इस पर click कर लिजएगा जैसे सर्च पर click करेंगे आपके सामने इस तरह से यहां information आ जाएगी कि आपने कितना उपभोग यहां पर किया है तो यह तो रही सात्यों card limit tracker की जान करीए अब हम चलते हैं अगले option की ओर जहां पर यहां आपको option मिलेगा update detail age पर जनाधार का सात्यों इस से जोड़ा वीडियो पी मैं चैनल पर आपकी साहतार्थ पहले ही available करवा चुका हूँ इस option पर आपको कैसे कारी करना है एक प्रतक से मैंने वीडियो बनाया था जिसका link आपको इस वीडियो के description box में available है यदि आप उसकी जानकरी चाते हैं इस option में आपको क्या क्या मिलेगा तो आप एक पर वीडियो का description box चेक कर लीज़े कर वहाँ आपको हर बिंदू पर वीडियो मिलने वाला है जो जो भी option यहाँ पर आपको मिलेंगे आपको आपको नहीं बताऊंगा आपको यहाँ बार बार यहाँ दिला रहा हूं कि आप description box में इसका link आपको यहाँ से मिल जाएगा तो आप वीडियो अगर आपके साथ कोई घटना हुई है और आप grievance upload करना चाते हैं तो आप यहाँ पर click करके आपके grievance upload कर सकते हैं यह तो grievance upload का option आपको यहाँ मिलेगा उसके बाद यह आपने grievance डाल रखिये तो उसका status भी आप यहाँ से check कर पाएंगे अगला option यहाँ मिलेगा reimbursement name से आपको तो इस पर आप कारे के से करना है एक एक बिंदू पर मैंने बड़ी पारे किसे समझा है कि किस तरह आप इस module पर कारे कर सकते हैं इस पर कारे करने के वीडियो का लिंक भी आपको इसी वीडियो के description box में मिल जाएगा तो आप सात्यों मैंने जो बता है quick recap बता है कि आपको RGHS पर क्या क्या चीज़े का information मिलेगी वे आपको quick recap बताया है मैंने तो आप इस वीडियो का एक बार description box आप चेक कर लिजेगा तो आप capable हो जाएगे पूरी RGHS जो AFA उस पर कारे करने में उम्मीदे सात्यों जानकारी आपको अच्छी लएगी और जानकारी आपको अच्छी लगे तो प्लीज मुझे कमेंट वोक्स कमेंट आवर्शी कीजेगा तो सात्यों उसी तरह के हम अपडेट के साथ तब तक के लिए जय हैं जय बारत